Hello friends, welcome to focus study. आज है 22 जून 2020 और आज हम डिस्कस कर रहे हैं 22 जून का द हिंदू न्यूज़पेपर। अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे यूट्यूब चैनल पे आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और जब भी सब्सक्राइब करें बेल बटन को जरूर प्रेस करें ताकि वीडियोस के रेगुलर नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की फर्स्ट न्यूज़ से। आज की फर्स्ट न्यूज़ है arm forces given free hand to respond to situation at LAC। तो अब अभी डिफेंस मिनिस्टर डिफेंस मिनिस्ट्री के एक ऑफिसर्स के द्वारा ये कंफर्म किया गया है कि जितने भी आर्म फोर्सेज हैं इंडिया में, आर्मी, नेवी और एयरफोर्स, तीनों को फ्री हैंड दे दिया गया है to handle the situation on line of actual control. Line of actual control जो इंडिया और चाइना के बीच है, जिसमें एक से डेढ़ महीने के टाइम से प्रॉब्लम देखी जा रही है और चाइना के द्वारा बहुत ही एग्रेसिव पेट्रोलिंग की जा रही है। और पंद्रह जून का जो इंसिडेंट है उसके बाद आर्म फोर्सेस को ऐसी सिचुएशन, अगर कोई इंडिया की टेरिटरी को हथियाने जैसी बात होती है तो ऐसी सिचुएशन को डील करने के लिए Indian air forces, Indian navy और इंडियन एयर इंडियन मिलिट्री को फ्री हैंड गवर्नमेंट की तरफ से दे दिया गया है as and when required in case of any escalation from other side. तो ये डिफेंस ऑफिशियल के द्वारा बताया गया है और एक मीटिंग की गई थी डिफेंस मिनिस्टर के बीच और इस मीटिंग में चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ और थ्री सर्विस चीफ भी उपस्थित थे, जिसमें ये जो डिसीज़न है वो लिया गया है। और फॉलोइंग गालवान इंसिडेंट जो 15 जून को हुआ, उसके बाद आर्मी ने अपने कुछ रूल्स भी चेंज किए हैं, जिसे बोलते हैं rules of engagement, because line of actual control पे कुछ इंडिया और चाइना के एग्रीमेंट के तहत हथियार नहीं यूज़ की किए जाते थे, लेकिन चाइनीज़ फोर्सेस के द्वारा जो 15 जून को हथियार लाए गए और उसके बाद आर्मी ने अपने रूल्स ऑफ एंगेजमेंट चेंज किए। और आ, ये जो कुछ एग्रीमेंट थे ये 1993 के एग्रीमेंट थे, 1996 के एग्रीमेंट थे, 2005 के एग्रीमेंट थे, और जिसके तहत use of fire arms on LAC is strictly regulated as per border agreement of 1993, 1996 और नाइन एंड 2005। बट इसके बाद अब ये जो रूल्स ऑफ एंगेजमेंट चेंज किए हैं आर्मी ने, और इसके अलावा तीनों फोर्सेस अभी फुल अलर्ट में आ गई हैं और तीनों फोर्सेस ने अपनी जो कमांड है वो संभाल रही है। और इन केस चाइना की तरफ से कुछ बॉर्डर इंकर्सन या एग्रेसिव पेट्रोलिंग की जाती है या इंडिया की साइड, इंडिया की टेरिटरी में घुसने की कोशिश की जाती है तो आर्म फोर्सेस उसका जवाब फ्रीली दे सकती हैं, ऐसा गवर्नमेंट सोर्सेज के द्वारा बताया गया है। तो ये बात यहाँ पर की गई है। तो इंडिया और चाइना का जो बॉर्डर है वो तीन सेक्टर्स में डिवाइडेड है। इंडिया और चाइना के अगर हम बॉर्डर की बात करें तो ये तीन सेक्टर में डिवाइडेड है। ये तीन सेक्टर हैं, वेस्टर्न सेक्टर, ईस्टर्न सेक्टर और सेंट्रल सेक्टर। ये है आपका वेस्टर्न सेक्टर, इधर वाला है ईस्टर्न सेक्टर और यहाँ वाल पर है वेस्टर्न ये है ईस्टर्न सेक्टर और यहाँ पर है सेंट्रल सेक्टर। ईस्टर्न सेक्टर में सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश चाइना के बॉर्डर को टच करते हैं। सेंट्रल सेक्टर में मध्य हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड, ये दो स्टेट हैं जो चाइना के बॉर्डर को टच करते हैं। और वेस्टर्न सेक्टर में लद्दाख यूनियन टेरिटरी चाइना के बॉर्डर को टच करती है। इसमें सबसे बड़ा जो सेक्टर है वो है वेस्टर्न सेक्टर और यहीं पर सबसे ज़्यादा चाइनीज़ इंकर्सन के जो केसेस हैं वो पिछले एक महीने में देखे गए हैं। यहाँ पर चार लोकेशन थी जिनमें हमने ऑलरेडी बात की थी, एक बार दोबारा से देख लेते हैं। चार लोकेशन कौन कौन सी है। एक है पेगोंग लेक, दूसरी है धनचेक, तीसरी है गालवान रिवर वैली जहाँ पर ये इंसिडेंट हुआ, फोर्थ लोकेशन है नाकुला पास जो सिक्किम में स्थित है, नाकुला पास। तो ये चार लोकेशन है। और इंडिया और चाइना का जो टोटल बॉर्डर है वो वेस्टर्न सेक्टर में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल कहलाता है। वेस्टर्न सेक्टर में ये border line of actual control है और ईस्टर्न सेक्टर में जो बॉर्डर है उसको मैकमोहन लाइन बोला जाता है, मैकमोहन लाइन। इसके अलावा इंडिया और चाइना का जो टोटल बॉर्डर है वो 4000 किलोमीटर से ज़्यादा है। अगर एक्यूरेट हम बॉर्डर की बात करें तो four zero nine six, four thousand ninety six kilometre का बॉर्डर है इंडिया और चाइना का। तो ये बात हमने इंडिया और चाइना के बॉर्डर के बारे में देख ली। US talking to India and China, ऐसा डोनाल्ड ट्रंप जो यूएसए के प्रेसिडेंट है उनके द्वारा कहा गया है कि यूएसए के ऑफिसर्स के द्वारा इंडिया और चाइना दोनों से इस मामले को शांत करने के लिए बात की जा रही है। यहाँ पर वायरस ट्रैकर के बारे में दिया गया है। इंडिया, इंडिया में जो नए कोविड नाइन्टीन के केसेस हैं वो पिछले 24 घंटे में 15,272 बढ़े हैं। 15,272 केस पिछले 24 घंटे में बढ़े हैं। और इसके साथ ही जो टोटल कोविड नाइन्टीन के इन्फेक्टेड पर्सन की संख्या हो गई है वो 4,26,000 से ज़्यादा हो गई है। तो 4,26,000 से ज़्यादा टोटल केसेस है। टोटल नंबर ऑफ डेथ 13,000 से ज़्यादा हैं और एक दिन में 15,200 केसेस नए मिले हैं। यहाँ पर जो ग्राफ दिया गया है इसमें कुछ स्टेट्स में पिछले दो हफ्तों में कोविड नाइन्टीन के केसेस काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से बढ़े हैं। उनमें सबसे ऊपर है दिल्ली, उसके बाद तमिलनाडु, तेलंगाना, हरियाणा, कर्नाटका, उत्तर प्रदेश में पिछले दो हफ्ते में कोविड नाइन्टीन के केसेस काफ़ी तेज़ी से बढ़े हैं। महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश भी इन्हीं स्टेट्स में देखे गए हैं। सेकेंड न्यूज़ है secrecy of ballot is a key to free and fair election. अब सुप्रीम कोर्ट में एक मामला चल रहा था, एक केस चल रहा था जो इलाहाबाद हाई कोर्ट के द्वारा एक केस में दिए गए फैसले के अगेंस्ट अपील की गई थी सुप्रीम कोर्ट में, जिसके तहत सुप्रीम कोर्ट एक पर्टिकुलर केस की सुनवाई कर रहा था। ये जो जजमेंट है इलाहाबाद हाई कोर्ट का, ये दिल्ली उत्तर प्रदेश के पंचायत अध्यक्ष का जो इलेक्शन होता है उसके रिगार्डिंग 2018 में दिया गया था। और इस इलेक्शन में जो वोट डालने वाले पंचायत के मेंबर हैं उनके द्वारा सीक्रेसी ऑफ बैलेट को वायलेट किया गया था। तो यहाँ पर हाई कोर्ट ने ये फाउंड किया था कि some of the panchayat members had violated the rule of secrecy of ballot और उसके बाद हाई कोर्ट ने ऑर्डर किया था re vote of motion within the next two month. तो हाई कोर्ट ने बोला था कि सीक्रेसी ऑफ बैलेट का अगर हनन किया जाता है, इसको वायलेट किया जाता है, तो री वोट री इलेक्शन कराए जाने की ज़रूरत है। और ये पंचायत इलेक्शन के बारे में बात की जा रही है यहाँ पर। तो उसी फैसले के अगेंस्ट सुप्रीम कोर्ट में अपील के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने अपना फाइनल वर्डिक्ट दिया है कि सीक्रेसी ऑफ बैलेट एक की है फ्री एंड फेयर इलेक्शन के लिए, इसलिए इसको अपहोल्ड किया जाना चाहिए। अगर किसी भी इलेक्शन को फ्री और फेयर करना है तो बैलेट को सी, की सीक्रेसी बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Secrecy of ballot is the cornerstone of free and fair election. The choice of a voter should be free and secret ballot system in a democracy is necessary to ensure free and fair election. तो ये सुप्रीम कोर्ट ने बोला है। और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने ये भी बोला है कि इवन if अगर कोई भी रिमोट या डिस्टिंक्ट पॉसिबिलिटी होती है that a voter can be forced to disclose for whom she or he has voted would act as a positive constraint and a check on freedom to exercise of franchise. तो अगर इलेक्शन में कभी भी ऐसी कोई भी पॉसिबिलिटी होती है कि किसी वोटर को मजबूर किया जा रहा है कि वो अपने वोट के बारे में लोगों को बताए या किसी भी पर्सन को बताए, तो ऐसा इलेक्शन फ्री और फेयर इलेक्शन नहीं माना जा सकता। इसलिए सीक्रेसी ऑफ बैलेट बहुत ही सब बहुत ही इंपॉर्टेंट है और सबसे ज़्यादा प्राइम होनी चाहिए किसी इलेक्शन के फ्री और फेयर होने के लिए। ये जो सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट है ये रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 के सेक्शन 94 को अपहोल्ड करके बोला गया है। RPA representation of people act का सेक्शन 94 क्या कहता है? ये अपहोल्ड करता है the privilege of voter to maintain confidentiality about her vote of choice. तो अगर कोई पर्सन किसी को भी वोट करता है तो उस वोट को सीक्रेट करने का पूरा पूरा राइट है उस वोटर को, और उसको किसी भी तरीके से मजबूर नहीं किया जा सकता कि वो अपने वोट के बारे में किसी भी दूसरे पर्सन को बताए। और अगर ऐसी कोई भी पॉसिबिलिटी बनती है कि उस पर्सन के को मजबूर किया जा रहा है या उसको फोर्स किया जा रहा है कि वो अपना वोट के बारे में दूसरों को बताए, तो ऐसा इलेक्शन कभी भी फ्री और फेयर इलेक्शन नहीं माना जा सकता, चाहे वो कोई भी इलेक्शन हो, चाहे पंचायत का इलेक्शन हो या फिर स्टेट असेंबली के इलेक्शन हो या फिर लोकसभा और कोई दूसरा इलेक्शन हो। तो इस बात को अपहोल्ड करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने फ्री एंड फेयर इलेक्शन के लिए एक प्राइम प्राइम कंडीशन बोली है कि सीक्रेसी ऑफ बैलेट होना ही चाहिए। और इसके दूसरी साइड में अगर वोटर चाहे तो वो अपने वोट के बारे में दूसरों को बता सकता है, वोटर पे कोई कंस्ट्रेंट नहीं है, लेकिन वोटर को मजबूर कर किया जाना कि वो वोट के बारे में बताए और अपने वोटिंग के बारे में, वोटिंग पैटर्न के बारे में बताए, तो ये फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं हो सकता। तो फ्री एंड फेयर इलेक्शन के लिए सुप्रीम कोर्ट का ये काफ़ी अच्छा सीक्रेट ऑफ बैलेट के लिए वर्डिक्ट माना जा सकता है। अब नेक्स्ट न्यूज़ है स्वाभिमान आंचल के बारे में। Police claim inroad into Maoist stronghold of Swabhiman Anchal. यहाँ पर स्वाभिमान आंचल के बारे में एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जा सकता है कि ये स्वाभिमान आंचल क्या है, तो यहाँ पर इस आर्टिकल में इसके बारे में बताया गया है। अब यहाँ पर बताया गया है कि Odisha police has claimed a big success in ensuring development by strengthening security infrastructure in Swabhiman Anchal. तो स्वाभिमान आंचल एक रीजन है, एक लोकेशन है जो उड़ीसा में स्थित है और इसको पहले उड़ीसा में कट ऑफ एरिया बोला जाता था, जो कि मलकानगिरी डिस्ट्रिक्ट में स्थित है और मॉइस्ट यानी नक्सलाइट लोगों का एक स्ट्रांग होल्ड इसको माना जाता था। तो स्वाभिमान आंचल उड़ीसा के मलकानगिरी स्थित, मलकानगिरी डिस्ट्रिक्ट में स्थित है और ये मॉइस्ट का स्ट्रांग होल्ड माना जाता था। और पहले इसको cut off area cut off area बोला जाता था और फिर इसका नाम चेंज करके स्वाभिमान आंचल रखा गया, जिससे कि वहाँ पर रहने वाले लोगों को main stream infrastructure development, main stream development से लिंक किया जा सके और उस एरिया में डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ तेज की जा सकें। तो इसलिए पुलिस के द्वारा ये जो पर्टिकुलर इंफ्रास्ट्रक्चर के काम हैं ये काफ़ी तेज़ी से किए जा रहे थे और गवर्नमेंट भी इसमें सपोर्ट कर रही थी। ये जो एरिया है it was covered by water from three sides. ये एरिया तीन साइड से वाटर से घिरा हुआ है। And inhospitable terrain by another had long been a stronghold of Maoist activity. तो जो ये एरिया है ये तीन साइड से वाटर बॉडीज से घिरा हुआ है और काफ़ी ज़्यादा इनहॉस्पिटेबल है, रहने लायक बिल्कुल भी नहीं है, और जिसके कारण यहाँ पर जो एंट्री थी बहुत ही ज़्यादा रिस्ट्रिक्टेड थी और इवन यहाँ की टेरेन के कारण, जंगलों के कारण, वाटर बॉडीज़ के कारण एंट्री नॉर्मल लोगों की बहुत ज़्यादा मुश्किल थी और इसलिए ये नक्सलाइट लोगों का स्ट्रॉन्ग होल्ड इस पर माना जाता था। Many of them from Orissa, Andhra Pradesh and Chhattisgarh used to slip into Swabhiman Anchal to take refuge. तो नक्सलाइट जब भी बच के पहुंचते थे तो इसी एरिया में पहुंच जाते थे जहां पर ये अपने एज ए रिफ्यूज रहा करते थे। तो इस एरिया में पुलिस के द्वारा और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ के द्वारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर की पॉसिबिलिटी है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ाएगी, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया गया और due to construction of roads auto rickshaw भी वहाँ पर चलने लगे और वहाँ पे जो लोग रहते हैं उनको डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ देने के लिए पुलिस ने सिक्योरिटी की जो सुविधा है वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दी थी, जिसके कारण इस एरिया में डेवलपमेंट देखा जा रहा है। Beefed up the security helping in development of the area. तो स्वाभिमान आंचल क्या है? ये मलकानगिरी डिस्ट्रिक्ट उड़ीसा में एक लोकेशन है जो पहले कट ऑफ एरिया कहलाता था और मॉइस्ट का स्ट्रॉन्ग होल्ड इसको माना जाता था। ये एरिया तीन साइड से वाटर से घिरा हुआ है और नॉर्मली मॉइस्ट या नक्सलाइट लोग यहाँ पर छुपने के लिए इस एरिया को चूज़ करते थे। अब इस एरिया में सिक्योरिटी बढ़ाने देने के कारण इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी बढ़ाया जा रहा है, जिससे कि जो मॉइस्ट एक्टिविटी है वो काफ़ी कम होती हुई देखी जा रही है और नक्सलिज्म को अगर ख़त्म करना है, नक्सलिज्म के इफेक्ट को ख़त्म करना है तो डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ को बढ़ाने की ज़रूरत है और इसी टारगेट को लेकर ये डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ और इंफ्रास्ट्रक्चर की जो एक्टिविटीज़ है वो बढ़ाई जा रही हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है पीएम केयर फंड के बारे में। तो पुणे में एक लॉयर के द्वारा एक सूट फाइल की गई है पुणे कोर्ट में to bring PM care fund under RTI. तो PM care fund prime minister of India के द्वारा लॉन्च किया गया था 28 मार्च को। इसके बारे में हम पहले देख लेते हैं। पीएम केयर फंड का जो पूरा नाम है वो है Prime Minister's Citizen Assistance and Relief in Emergency Situation Fund और PM Care Fund. It was created on 28 March 2020 और ये इंडिया में कोविड नाइन्टीन के पेंडेमिक को टैकल करने के लिए बनाया गया and this fund will be used for combating, containment and relief efforts against the corona virus outbreak. And ऐसी ही अगर कोई पेंडेमिक्स की सिचुएशन फ्यूचर में भी बनती है तो उनमें भी इस फंड का यूज़ किया जाएगा। इस फंड के चेयरमैन हैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया और प्राइम मिनिस्टर के अलावा इस फंड के जो ट्रस्टी हैं वो है minister of defence, minister of home affairs और मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस। तो ये तीन जो मिनिस्टर हैं, कैबिनेट मिनिस्टर वो हैं और प्राइम मिनिस्टर इस पर्टिकुलर फंड के चेयरमैन हैं। ये फंड इनेबल करता है माइक्रो डोनेशंस के लिए, यानी कि दस रुपये तक के डोनेशन दिए जा सकते हैं। मिनिमम अमाउंट दस रुपये है इस फंड में डोनेट करने के लिए। और इस फंड को एग्जेम्प्ट किया गया है टैक्स से, तो, तो टैक्स एग्जेम्प्टेड फंड है और it is falling under corporate social responsibility. तो कंपनीज सीएसआर फंड के अंतर्गत जो एक्टिविटीज़ करती हैं तो सीएसआर के अंतर्गत भी कंपनीज इसमें डोनेट कर सकती हैं। और पहला इस फंड का जो एलोकेशन है वो 3100 करोड़ का 13 मई को किया गया था। इंडिया में जो नेचुरल डिज़ास्टर है या डिज़ास्टर तरह की जो कंडीशंस हैं उनको डील करने के लिए ऑलरेडी 1948 से एक फंड था जिसको नेशनल रिलीफ फंड या Prime Minister's National Relief Fund के नाम से जाना जाता है और इसको रेस किया गया था to provide support for people affected by natural and man made disaster. तो नेचुरल डिजास्टर और man made man made disaster दोनों को टैकल करने के लिए Prime Minister National Relief Fund 1948 में बनाया गया था। Natural disaster covered under this fund includes flood, cyclone, earthquake etcetera. और मैन मेड डिजास्टर में मेजर एक्सीडेंट आते हैं, एसिड अटैक आते हैं या फिर रॉइड के कंडीशन में जो भी लॉस होता है तो उनको टैकल करने के लिए Prime Minister National Relief Fund का यूज़ किया जाता है। तो नेचुरल और मैन मेड दोनों डिजास्टर को टैकल करने के लिए इस फंड का 1948 से यूज़ किया जा रहा है। The fund is also allocated to the people for treatment of disease like cancer, kidney transplantation and heart surgery. तो लोगों को पर्टिकुलरली भी फंड किया जाता है, हेल्प की जाती है इस फंड के द्वारा। और ये जो फंड है first consolidated during the time of first prime minister of India Jawaharlal Nehru. तो 1948 में first prime minister of India Jawaharlal Nehru के द्वारा ये फंड बनाया गया था टू सपोर्ट माइग्रेंट जो पाकिस्तान से इंडिया में आ रहे थे, तो उनको सपोर्ट करने के लिए ये फंड पहली बार स्टैब्लिश किया गया था। तो यहाँ पर ये जो एक सूट फाइल किया गया है पीएम केयर फंड के अगेन, उसमें ये भी बोला गया है पेटिशनर के द्वारा कि creation of PM Care Fund despite the fact there they that there is already a Prime Minister's National Relief Fund to deal with emergencies, calamities and emerging medical expenses. तो already PM National Relief Fund के होते हुए इस फंड को बनाए जाने की ज़रूरत क्या थी और इसके अलावा इस फंड को एक्सटर्नल ऑडिटर्स के लिए भी ओपन नहीं किया गया। तो ये कुछ कंसर्न पॉइंट डालते हुए इस फंड को आरटीआई के अंदर अंतर्गत लाने की बात की गई है और ये अब कोर्ट पे जो सूट है वो चलने वाला है। नेक्स्ट न्यूज़ है closure of well may lead to more blowouts warns O I L. Oil India Limited की एक असम, ईस्टर्न असम में एक वेल थी जिसमें नेचुरल गैस के कंटिन्यूअस ब्लो आउट के कारण बहुत बड़ा मेजर फायर का एक्सीडेंट हुआ है और जो लगातार बढ़ता जा रहा है। तो इस पर्टिकुलर एक्सीडेंट के बाद pollution control board of Assam ने बोला था कि इमीडिएटली सारी ऑयल वेल को बंद किया जाए, जिसके अपोज में ऑयल इंडिया लिमिटेड में बोला है कि अगर ऑयल वेल को इमीडिएटली क्लोजर क्लोज कर दिया जाएगा तो जो ब्लो आउट की कंडीशन है वो बाकी ऑयल वेल में भी देखने को मिल सकती है और ये बहुत ही ज़्यादा अनस्टेबल कर देगी पूरे एरिया को। तो ये जो ऑयल वेल है या नेचुरल गैस वेल है जिनसे नेचुरल गैस और ऑयल निकाला जाता है, ये पानी के एक नल की तरह या वाटर टैप की तरह नहीं होती है कि जब चाहें खोल दो, जब चाहें बंद कर दिया जाए। और अगर इसको फोर्सफुली बंद करने की कोशिश की जाएगी तो ऑयल वेल में इतना ज़्यादा ब्लो आउट के दौरान इतना प्रेशर होता है कि ये दूसरी वेल और पूरे एरिया पे बहुत ज़्यादा प्रेशर डाल सकती है और पूरी एरिया को अनस्टेबल कर सकती है। तो ये ओ I L के द्वारा वार्न किया गया है pollution control board of Assam को। तो ओ I L ने जो पीसीबी असम का ऑर्डर था to shut down all crude oil and natural gas well in Baghjan area may lead to more blowouts and damage ecology beyond repair, जिसको रिपेयर करने के रिपेयर भी नहीं किया जा पाएगा। तो ये बात ओ I L के द्वारा बोला गया। तो ये जो पर्टिकुलर इंसिडेंट है ये बगजान ऑयल वेल में देखा गया है ईस्टर्न असम में, और इसके नियर बाई एक नेचुरल पार्क है जो बहुत ही ज़्यादा इकोलॉजिकली फ्रेजाइल एरिया है। ये कौन सा नेशनल पार्क है, इसका नाम आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। ऑलरेडी हम काफ़ी बार देख चुके हैं इस नेशनल पार्क का नाम। तो ये जो नेशनल पार्क है ये असम में है और बगजान एरिया के नियर बाई है। तो कौन सा ये नेशनल पार्क है, इसका नाम आप कमेंट सेक्शन में बताइए। नेक्स्ट न्यूज़ है yoga helping COVID nineteen patient, ऐसा प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने बोला है अपने इक्कीस जनवरी इक्कीस जून के स्टेटमेंट में। इक्कीस जून वर्ल्ड योगा डे के रूप में मनाया जाता है और इंडिया और वर्ल्ड ओवर इस डे को योगा डे के रूप में मनाया गया। तो इस दौरान प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने योगा की इंपॉर्टेंस को बताने के लिए ये भी बोला है कि कोविड नाइन्टीन की जो कंडीशन अभी बनी है तो इस कंडीशन को योगा प्रैक्टिशनर के द्वारा बहुत अच्छे से डील किया जा रहा है। और ये जो योगा इंडिया का एंशिएंट एक प्रैक्टिस है, it is helping a large number of patient across the globe to defeat COVID nineteen. Novel corona virus essentially attack करता है ह्यूमन के रेस्पिरेटरी सिस्टम में, और योगा में जो प्राणायाम है यानी ब्रीथिंग एक्सरसाइज है ये ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने का काम करती है। तो रेस्पिरेटरी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने में ये काफ़ी इसके अच्छे रिजल्ट देखे गए हैं और योगा बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है कोविड नाइन्टीन को टैकल करने के लिए। ये जो पर्टिकुलर इस बार 2020 में योगा डे मनाया जा रहा है, ये सिक्स्थ योगा डे है, sixth international yoga day. Yoga day is going digital for the first time since 21 2015 when it began to celebrate annually across the world. तो 2015 में ये पहली बार मनाया गया था, 2020 में इसलिए छठा इंटरनेशनल योगा डे है, पहली बार सेलिब्रेट किया था, फर्स्ट सेलिब्रेट किया गया था 2015 में। और ये जो दिन है ये it coincide with summer solstice each year. तो समर सोलिस्टिस के दिन, दिन ये योगा डे मनाया जाता है। 2014 में 11 दिसंबर को यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने 21 जून को इंटरनेशनल योगा डे डिक्लेयर किया और 21 जून को इंटरनेशनल योगा डे के रूप में मनाया जाएगा। ये 2014 में इंडिया की रिक्वेस्ट पर जनरल असेंबली, यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली ने अप्रूव किया इंडिया का प्रपोजल और उसके बाद योगा डे 2015 से मनाया जाने लगा। अब समर सोलिस्टिस की जो बात की गई है उसका क्या मतलब है? सोलिस्टिस वो कंडीशन है जिसमें अर्थ का पोल या तो नॉर्थ पोल या south pole, it has maximum tilt toward sun. तो सोलिस्टिस की कंडीशन तब बनती है जब सन के चारों ओर अर्थ का जो रिवॉल्यूशन है उसमें उस पॉइंट पे अर्थ पहुँचती है जब उसका नॉर्थ पोल का सबसे ज़्यादा इंक्लिनेशन सन की ओर होता है या साउथ पोल का सबसे ज़्यादा इंक्लिनेशन सन की तरफ रहता है। तो केवल दो ही कंडीशन बनती हैं साल में, दो दिन ही ऐसी कंडीशन बनती है, एक दिन नॉर्थ पोल का इंक्लिनेशन सबसे ज़्यादा है अर्थ की साइड और दूसरी दिन साउथ पोल का इंक्लिनेशन सबसे ज़्यादा होता है अर्थ की साइड। सो समर के टाइम में जब नॉर्थ, नॉर्थ हेमिस्फीयर में समर का टाइम होता है तो उस समय नॉर्थ पोल सन की तरफ इंक्लाइन होता है, तो ऐसे दिन को समर सोलिस्टिस बोलते हैं जो 21 दिन को पड़ता है। तो हर साल इक्कीस, इक्कीस जनवरी, इक्कीस जून को, हर साल 21 जून को समर सोलिस्टिस पड़ता है। और जब साउथ पोल का इंक्लिनेशन सबसे ज़्यादा सन की साइड होता है तो वो दिन होता है 22 दिसंबर। तो हर साल 22 दिसंबर को विंटर सोलिस्टिस पड़ता है जब विंटर होता है नॉर्थ हेमिस्फीयर में। इसको अगर हम समझने की कोशिश करें तो ये यहाँ पर सन है और अर्थ जो रोटेट कर रही है चारों ओर सन के, वो इन दो कंडीशन में है। पहली कंडीशन ये है, दूसरी कंडीशन ये है। तो यहाँ पर अर्थ की जो कंडीशन है, यहाँ पर ऊपर है, यहाँ पर नॉर्थ पोल और इधर है साउथ पोल। तो नॉर्थ पोल का इंक्लिनेशन सन की साइड यहाँ पर सबसे ज़्यादा है, तो इस पर्टिकुलर लोकेशन को बोलेंगे समर सोलिस्टिस। और इस लोकेशन पे नॉर्थ पोल अवे है सन से, लेकिन साउथ पोल सन की डायरेक्शन में है, इसलिए इसको बोलेंगे विंटर सोलिस्टिस। तो इस कंडीशन, ये कंडीशन 21 जून को देखी जाती है और ये वाली कंडीशन जो है ये 22 दिसंबर को देखी जाती है। तो ये दो कंडीशन में ये बनती हैं, समर सोलिस्टिस और विंटर सोलिस्टिस। तो अब आगे की न्यूज़ देखते हैं। आगे की इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जल जीवन मिशन के बारे में, additional fund sought for Jal Jeevan mission. तो जल जीवन मिशन के लिए जो जल शक्ति मिनिस्ट्री है उसने एडिशनल फंड की डिमांड की है, क्योंकि फंड की काफ़ी कमी देखी है मिनिस्ट्री ने पिछले कुछ सालों में। Faced with financial shortage for Jal Jeevan Mission, Jal Shakti ministry is pitching for additional funding of 82,000 crore from 15th financial commission for project to provide drinking water. अभी ये जो एडिशनल फंड की डिमांड की गई है ये बयासी हज़ार करोड़ एक्स्ट्रा फंड मांगा गया है जल शक्ति मिनिस्ट्री के द्वारा for fulfilling the fulfilment of target of Jal Jeevan Mission. अब जल जीवन मिशन क्या है? जल जीवन मिशन सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टार्ट की है एक स्कीम जिसके तहत ड्रिंकिंग वाटर टैप कनेक्शन हर एक रूरल हाउस होल्ड को 2024 तक प्रोवाइड किए जाएंगे। यानी कि 2024 पहले ही तो डेडलाइन है इस जल जीवन मिशन की, और 2024 तक रूरल एवरी रूरल हाउस होल्ड को टैप वाटर प्रोवाइड किए जाने का टारगेट रखा गया, यानी कि 100% रूरल हाउस होल्ड को टैप वाटर दिया जाएगा, इसलिए जल जीवन मिशन स्टार्ट किया गया है। अभी की कंडीशन में करंटली कितने हाउसेस कवर्ड हैं, तो केवल 18% हाउसेस कवर्ड हैं, और मिनिस्ट्री का कहना है कि फंड की बहुत कमी है जिसके कारण ये टारगेट मीट करना मुश्किल हो रहा है, इसलिए 15 फाइनेंस कमीशन से रिक्वेस्ट किया गया है जल जीवन जल शक्ति मिनिस्ट्री के द्वारा कि जल जीवन मिशन के लिए बयासी हज़ार करोड़ रुपये एक्स्ट्रा लाए जाएँ। तो मिनिस्ट्री इसके साथ ही साथ also want to control the flow of commission fund to panchayat for water and sanitation. तो मिनिस्ट्री का ये भी कहना है कि जो फाइनेंस कमीशन के द्वारा पंचायत को फंड दिए जाते हैं वाटर और सैनिटेशन के, उनको भी मिनिस्ट्री को दिया जाए और मिनिस्ट्री आगे जाकर खुद से पंचायत को ये फंड देंगी। तो एक तरह से सेंट्रलाइजेशन ऑफ फंड की कोशिश की जा रही है यहाँ पर मिनिस्ट्री के द्वारा। तो ये जो बयासी हज़ार करोड़ रुपए हैं ये रिक्वायर्ड हैं to meet the need for capital intensive projects in water scarce area and areas where water has been contaminated by arsenic and fluoride और हैज हाई सैलिनिटी लेवल। तो जहाँ पर भी वाटर सैलिनिटी की प्रॉब्लम है, आर्सेनिक से वाटर कंटामिनेटेड है, फ्लोराइड से वाटर कंटामिनेटेड है, तो वहाँ पर इंटेंसिव वाटर प्रोजेक्ट चलाए जाएंगे, इसलिए ये फंड मांगा जा रहा है जल जीवन मिशन के लिए वाटर डिपार्टमेंट वाटर मिनिस्ट्री के द्वारा, जल शक्ति मिनिस्ट्री के द्वारा। नेक्स्ट न्यूज़ है Hyderabad firm gets D C G I nod for generic remdesivir. अब रेमडेसिविर का जेनरिक वर्जन हैदराबाद की एक फर्म हेटेरो के द्वारा बनाया जा रहा है। Hetero drug maker with which headquarter in Hyderabad has received approval from Drug Controller General of India to manufacture and sale of a generic version of Gilead's remdesivir drug for the treatment of COVID nineteen patients. तो कोविड नाइन्टीन के जो पेशेंट है उनके ट्रीटमेंट के लिए एक नई ड्रग रेमडेसिविर का जेनरिक वर्जन बनाया जा रहा है हैदराबाद बेस्ड फर्म के द्वारा, और ये फर्म है हेटेरो, और इसका approval direct Drug Controller General of India जो हेल्थ मिनिस्ट्री के अंतर्गत काम करता है उसके द्वारा दिया गया। ये जो जेनरिक वर्जन है ये रेमडेसिविर का वर्जन है, वर्जन है और इसको एक लोकल नेम या ब्रांड नेम कोवी फोर के नाम से इंडिया में लॉन्च किया जाएगा। तो इसका जो नाम होगा रेमडेसिविर का, रेमडेसिविर के जेनरिक वर्जन का, वो होगा को, कोवी फोर। इस नाम से ये जो टेबलेट हैं वो मार्केट में आने वाली हैं। Drug Controller General of India has granted approval for use of remdesivir in the treatment of suspected और laboratory confirmed cases of COVID nineteen in adult and children. तो जो भी एडल्ट या फिर चिल्ड्रन सस्पेक्टेड होंगे कोविड नाइन्टीन के, या फिर लेबोरेटरी ने टेस्ट करके कंफर्म किया होगा कि इन लोगों को कोविड नाइन्टीन है, या फिर जो लोग हॉस्पिटलाइज होंगे और जिनको सीवियर सिम्टम्स है इस डिजीज़ के, उन लोगों के द्वारा इस पर्टिकुलर कोवी फोर या रेमडेसिविर का यूज़ किया जा सकता है। और ये नॉर्मली रिटेल आउटलेट पे उपलब्ध नहीं होंगी, बिकॉज ये जो पर्टिकुलर ड्रग है ये इमरजेंसी यूज़ के लिए ही अप्रूव है और केवल हॉस्पिटल या इंस्टीट्यूशनल सेटअप में ही इसको यूज़ किया जाएगा डॉक्टर्स की निगरानी में। इनको नॉर्मल रिटेल के थ्रू अभी लॉन्च नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है कौन सी कंपनी ये जेनरिक वर्जन रेमडेसिविर का बना रही है, ये है हेटेरो हैदराबाद की कंपनी है और इसका जो ब्रांड नेम है वो रहेगा कोवी फोर। अब नेक्स्ट न्यूज़ है वर्ल्ड पेज पे, Madhesi oppose new Nepali law. Nepal government ने अब अपने सिटीजनशिप लॉ को अमेंड करने की बात कही है और ये जो लॉ है उसके थ्रू सेवन ईयर का वेटिंग पीरियड रखा जा रहा है बिको, before foreign women married to Nepali man can acquire Nepali citizenship. तो अगर फॉरेन वुमेन नेपाली मैन से शादी करना चाहती है तो उसके लिए उसको सात साल का एक वेटिंग पीरियड का जो क्राइटेरिया है वो फुलफिल करना होगा। और इसका जो अपोज है नेपाल की ही जो प्लेन की एक पार्टी है मधेसी कम्युनिटी, एक कम्युनिटी है, उसके द्वारा किया जा रहा है। Nepal is planning to change its existing citizenship rule that will most notably affect families in Nepal's plain, also known as Madhesi, Madhesi region. तो मधेसी रीजन में जो फैमिलीज हैं उन पे सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ने वाला है कि बिकॉज उनके जो रिलेशंस है वो इंडिया के प्लेन रीजन के लोगों से बहुत ही ज़्यादा क्लोज हैं और अगर सिटीजनशिप का ऐसा रूल आता है तो सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट मधेसी कम्युनिटी होने वाली है और इंडिया और नेपाल के बीच जो क्रॉस बॉर्डर किंगशिप है उस पर काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ने वाला है। तो नेपाल की तरफ से फिर से एक नया रूल इंडिया और जो नेपाल के टाइज है उनके लिए ये जो रूल है ये काफ़ी ज़्यादा डैमेज क्रिएट कर सकता है। लास्ट पेज पे न्यूज़ है गोल्डन लंगूर के बारे में। गोल्डन लंगूर एक इंडेंजर्ड स्पीसीज है मोंकी की, जो केवल असम और भूटान के कुछ भागों में पाई जाती है। तो गोल्डन लंगूर मेनली इंडिया में असम स्टेट में पाया जाता है और ये जो भी एवरग्रीन फॉरेस्ट होते हैं।
उनमें पाए जाते हैं। गीज गोल्डन लंगूर भी इनको बोलते हैं। They are endemic to semi evergreen, semi evergreen and mixed deciduous forest straddling India and Bhutan. तो इंडिया और भूटान में जो भी सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट हैं और मिक्स्ड डेसिडियस फॉरेस्ट है वहाँ पर गोल्डन लंगूर पाया जाता है। इंडिया में केवल असम में पाया जाता है और पूरे एरिया में असम और भूटान में पाया जाता है। Golden langur use the upper canopy of tree to travel. तो नॉर्मली ट्री के बिल्कुल टॉप पे, अपर कैनोपी पे आ, ये ट्रैवल करते हैं, लेकिन रिसेंट टाइम में इलेक्ट्रिफिकेशन की जो प्रोसेस है वो बहुत ज़्यादा गांवों गांवों में पहुंच गई है। तो बिजली के तारों से टकराने के कारण इनकी काफ़ी ज़्यादा ये जो लंगूर हैं वो मारे जा रहे हैं। ये एक कंसर्न का विषय है, उसके बारे में इस आर्टिकल में दिया गया। तो golden langur environment point of view से इंपॉर्टेंट स्पीसीज़ हैं, एंडेंजर्ड स्पीसीज़ हैं और इंडिया में, असम में और भूटान में सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट और मिक्स्ड डेसिडियस फॉरेस्ट में पाए जाते हैं। और इनका जो एरिया है वो मेनली तीन रिवर से घिरा हुआ है। ये तीन रिवर है। Golden langur in Assam are hemmed in by three rivers, Brahmaputra in south, Manas in east and Sankosh in west. तो इन तीन रिवर से घिरा हुआ एरिया बहुत ज़्यादा, इस एरिया में काफ़ी ज़्यादा गोल्डन लंगूर पाए जाते हैं। तो ये थे आज के न्यूज़ आर्टिकल्स। आई होप कि आपको पसंद आया होगा और अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट भी करें। Thanks for.